Top 4 best laptop for all categories के लिए। तो भाई अगर आप स्टूडेंट हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, या अगर आपने ऑफिस वर्क के लिए चाहिए, प्रोग्रामिंग करते हो, कोडिंग करते हो, एज अ डेवलपर काम करना है, एज अ क्रिएटर काम करना है, या अगर आपकी कोई भी categories है, मैं आज सभी के लिए आपको laptop बताऊंगा जो कि आपको 50,000 के बजट में laptop देखने को मिलेंगे। तो बात करते हैं सीधा नंबर 4 की। नंबर 4 की बात करते हैं, लेकिन नंबर 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं भाई, मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो वीडियो एडिटिंग के लिए बेस्ट होने वाले। अगर आपने 4K भी ट्राई करना है आप कर सकते हो। अगर आपने गेमिंग करनी है हाई ग्राफिक पे अगर आप गेमिंग करना चाहते हो आप नॉर्मली ईजिली कर सकोगे। प्लस भाई अगर आपको ऑफिस वर्क के लिए चाहिए, स्टूडेंट हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, आपके लिए भी बेस्ट डील होने वाली है। अगर आपने ऑफलाइन काम करना है या क्लासेस वगैरह लगानी है, अगर आपने ऑनलाइन क्लासेस लगानी है, आपके लिए भी बहुत तगड़े होने वाले हैं। प्लस अगर आपने एज अ क्रिएटर काम करना है, एज अ डेवलपर काम करना है, प्रोग्रामिंग करनी है, कोडिंग करनी है, उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर भी यूज़ करना है आप इजीली नॉर्मली कर सकोगे। तो बात करते हैं सीधा नंबर 4 की। नंबर 4 की बात करूँ, नंबर 4 पर यार मैंने रखा है MI notebook horizon को। अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इनकी बिल्ड क्वालिटी प्लस इसका डिज़ाइन वो बहुत ज़्यादा इसको सूट करता है। प्लस MI brand है। प्लस भाई अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको कीबोर्ड पे ज़्यादा काम करना पड़ता है, आपके लिए बहुत तगड़ा होने वाला है, because आपको track pad and touch pad जो है वो बहुत सही मिल जाता है। प्लस इसकी डिस्प्ले क्वालिटी बहुत तगड़ी है, आपको HD plus web camera साथ में फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलेगा, जो कि एक प्लस पॉइंट आ जाता है अगर आपने ऑनलाइन क्लासेस लगानी है आपके लिए। प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपने वीडियो एडिटिंग करनी है, क्रिएटर काम करना है, एज अ डेवलपर काम करना है, प्लस भाई अगर आप गेमिंग वगैरह भी करना चाहते हो आप कर सकते हो, because आपको ग्राफिक कार्ड की बात करूँ आपको MX350 2 GB graphic card मिल जाता है, 8 GB RAM मिल जाता है, i5 10th generation के साथ देखने को मिलेगा। तो स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए laptop पूरा लोडेड देखने को मिल जाता है। मैं आपको मेन स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ, थोड़ी सी डीपली बात कर लेते हैं भाई। तो यार डिस्प्ले की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती है, जो कि एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है। प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है। स्टोरेज की बात करूं आपको 8 GB RAM मिल जाती है, प्लस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बात करूं आपको Nvidia MX 350 2 GB देखने को मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ विंडो 10 मिल जाती है। बैटरी की बात करूँ आपको 10 आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ आपको 51,000 के बजट में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया MI notebook horizon के। अभी मैं इसके माइनस पॉइंट की भी बात कर लेता हूँ। सो that's why मैंने इसको नंबर 4 पर रखा। इसका माइनस पॉइंट सिर्फ ये देखने को मिलता है कि आपको 8 GB RAM तो मिल जाती है, लेकिन आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन नहीं मिलता। सो that's why मैंने इसको नंबर 4 पर रखा। तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखना कि आपको रैम अपग्रेड करने का ऑप्शन नहीं मिलता, जो कि सच में एक माइनस पॉइंट आ जाता है। तो आप देख लेना, अगर आपको ये laptop जो है वो सही लगता है आप उसके ओर जा सकते हो। अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है कि आपको 8 GB RAM minimum बहुत है यार, अगर आपको इतनी मतलब सही लगती है तो आप इसके ओर जा सकते हो। अगर आपको 8 GB RAM नहीं सही, आपका कोई काम ऐसा है कि आपको 16 GB RAM चाहिए, अगर आपको 32 GB RAM चाहिए, तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना।
इसीलिए तो मैंने इसको नंबर 4 पर रखा। अभी आगे बात करते हैं नंबर 3 की। नंबर 3 की बात करूँ, नंबर 3 पर यार मैंने रखा है Acer Aspire 5 को। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपका बजट 50,000 से कम है तो ये laptop आपको 45,000 के बजट में मिल जाता है। 45,000 के बजट में आपको स्पेसिफिकेशन पूरे लोडेड मिल जाते हैं, बहुत तगड़े स्पेसिफिकेशन है। मैं आपको बता देता हूँ, सीधी बात करते हैं हम स्पेसिफिकेशन की। तो यार डिस्प्ले की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती है, जो कि IPS panel display. Processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है। स्टोरेज की बात करूं आपको 8 GB RAM मिल जाती है, एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो, प्लस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है। SSD के बेनिफिट की अगर मैं बात करूं तो भाई SSD का बेनिफिट ये होता है, अगर आप डाटा वगैरह जल्दी ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो आपके लिए बहुत बेनिफिट करेगी एज कंपैरिजन किया जाए HDD के साथ। HDD की स्पीड बहुत बहुत स्लो होती है, ठीक है भाई। अगर आप 2 GB या 3 GB की फाइल ट्रांसफ़र करते हो ना तो उसको यार आधा घंटा 40 मिनट ऐसे लगते हैं, लेकिन SSD में आपको ये चीज़ नहीं देखने को मिलेगी, जो कि सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप डाटा वगैरह ज़्यादा ट्रांसफ़र करते हो। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ आपको Nvidia GeForce MX 350 देखने को मिलेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बातों को Windows 10 मिल जाती है। बैटरी लाइफ की बात करूँ आपको 8 आवर्स का बैटरी लाइफ प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बातों को 45,000 से लेकर 51,000 के बजट में Acer Aspire 5 ये स्पेसिफिकेशन के साथ देखने को मिल जाएगा। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिए Acer Aspire 5 के भी। अगर मैं स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखा जाऊँ तो बहुत ज़्यादा सही है भाई। आपको 45,000 के बजट से लेके 50,000 के बजट तक ये laptop देखने को मिल जाता है। तो भाई अगर आपने ऑफिस वर्क के लिए चाहिए, स्टूडेंट हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, अगर प्रोग्रामिंग करनी है, कोडिंग करनी है, कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो या गेमिंग करना चाहते हो, आप इस पर कर सकते हो। आपको 2 GB graphic card मिल जाता है, 8 GB RAM मिल जाती है, जिसको आप अपग्रेड कर सकते हो 16 GB तक। अगर आपने वीडियो एडिटिंग करनी है तो भाई मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ आपने 16 GB RAM के और मिनिमम चल जाना, उसको अपग्रेड कर लेना, आपके लिए ही बेनिफिट होने वाला है। अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, या मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, यार मैंने लिंक वगैरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अभी आगे बात करते हैं नंबर 2 की। तो अभी बात करते हैं नंबर 2 की, लेकिन मैं आपको कह देना चाहता हूँ नंबर 2 एंड नंबर 1 को दोनों को मैंने कंबाइन कर दिया, because दोनों ही laptop जो वो Acer की ओर से ही आते हैं। इस बजट रेंज में Acer बहुत ज़्यादा सही कर रहा है। तो मैं आपको बता देता हूँ दो लैपटॉप्स के बारे में। मैं बात कर रहा हूँ Acer Aspire 7 की एंड मैं बात कर रहा हूँ Acer Nitro 5 की। सबसे पहले मैं आपको दोनों के बारे में क्लियर कर देता हूँ। भी अगर आपको ऑफिस वर्क के लिए चाहिए, अगर आपको गेमिंग डिज़ाइन नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है। बट अगर आपको गेमिंग डिज़ाइन चाहिए, अगर आपको गेमिंग डिज़ाइन से मैटर कुछ भी नहीं करता, आपको स्पेसिफिकेशन लोडेड चाहिए कि अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, गेमिंग करनी है, वीडियो एडिटिंग करनी है, आपके लिए बेस्ट होने वाला है Acer Nitro 5। Sorry पहले मैं गलत बोलने लगा था। आपके लिए बेस्ट हो सकता है Acer Nitro 5। आप जा सकते हो Acer Nitro 5 की और वो बहुत ज़्यादा तगड़ा laptop है। तो अगर आप गेमिंग करना चाहते हो मैंने आपको बता दिया, अगर आपको ऑफिस वर्क के लिए चाहिए मैंने आपको भी बता दिया। अभी बात करते हैं दोनों के मेन स्पेसिफिकेशन की, थोड़ा सा डीपली बात कर लेते हैं। तो यार डिस्प्ले की बातों को 15.6 इंच फुल HD plus display मिल जाती है, जो कि 16 रिफ्रेश रेट के साथ आती है। तो 16 रिफ्रेश रेट यार एवरेज डिस्प्ले होती है, इतना तगड़ा भी नहीं कह सकता, इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता, इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। प्रोसेसर की बातों को i5 9th generation के साथ मिलता है। स्टोरेज की बात करूँ आपको 8 GB RAM मिल जाती है, अपग्रेड आप कर सकते हो 32 GB तक, प्लस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बातों को वो GTX 1650 4 GB मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बातों को विंडो 10 मिल जाती है, प्लस आपको फिंगरप्रिंट वगैरह भी देखने को मिलेगा। बैटरी की बात करूँ आपको 7 आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस आपको 50,000 से लेकर 54,000 के बजट में Acer Aspire 7 देखने को मिल जाएगा। तो यार अभी बात करते हैं Acer Nitro 5 की। तो डिस्प्ले की बातों को 15.6 inch full HD plus IPS panel display मिल जाती है जो कि 16 रिफ्रेश रेट के साथ आती है। प्रोसेसर की बात करूं इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिलेगा 3500HS के साथ, ठीक है। स्टोरेज की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है, अपग्रेड आप 32 GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बातों को GTX 1650 4 GB मिल जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बातों को विंडो 10 मिल जाती है। बैटरी की बात करूँ आपको 6 आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ आपको 57,000 के बजट में Acer Nitro 5 देखने को मिल जाएगा। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको दोनों ही लैपटॉप्स के बता दिए। मुझे पता है मैंने जो आपको laptop बताया उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है। तो यार अगर आप एक्स्ट्रा पे कर सकते हो तो मैं आपको कहना चाहता हूँ आपके लिए ये दोनों laptop बहुत तगड़े होने वाले हैं। अगर आप एक्स्ट्रा थोड़ा सा भी पे कर सकते हो तो आप Acer Nitro 5 की ओर जा सकते हो। अगर आपको गेमिंग डिज़ाइन नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है। अगर आपका बजट 50,000 से भी कम है तो Acer Aspire 5 आपके लिए बेस्ट डील हो सकता है। इस प्राइस रेंज में Acer बहुत तगड़ा भी। अगर आपका बजट 30,000 होता ना तो मैं आपको Lenovo laptop की ओर जाने को कहता, because उतने प्राइस रेंज में Lenovo बहुत तगड़ा कर रहा है। लेकिन अगर आपका बजट 45,000 से लेकर 55,000 हो जाता है इस प्राइस रेंज में Acer laptop बहुत ज़्यादा तगड़े हैं। तो यार अभी मैंने आपको टॉप 4 laptop बता दिया जो कि आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है। अगर आप कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहते हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, ऑफिस वर्क के लिए चाहिए, प्रोग्रामिंग करनी है, कोडिंग करनी है, या अगर आपने एज अ क्रिएटर काम करना है, एज अ डेवलपर काम करना है, या कोई भी लोडेड फाइल पे काम करना है, आप सभी के लिए जो मैंने आपको laptop बताया वो बहुत तगड़े होने वाले हैं। तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है ख़त्म। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी यार वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, दोस्तों को भी देना, दोस्तों के भी दोस्तों को भी देना, उनको भी कह देना कि चैनल को कर दे सब्सक्राइब, वीडियो को कर दे लाइक एंड Instagram पे कर फॉलो, लिंक वगैरह यार आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, उसको चेकआउट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ। Thank you.